विद्यालय नेतृत्व विकास कार्यक्रम, इसके ऑलरेडी दो प्रशिक्षण पहले ही हो चुके हैं, ये तीसरा प्रशिक्षण है। और तीसरा प्रशिक्षण में जो पहला भाग है Baseline Assesent, और इस Baseline Assesent में ग्यारह प्रश्नों को शामिल किए गए हैं। उन ग्यारह प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, इसलिए वीडियो में आप अंत तक जरूर बने रहें। साथ ही इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें आपको लिंक प्रोवाइड किया है कि किस प्रकार से आप इस प्रशिक्षण को ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से आप शुरू कर सकते हैं। तो उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं प्रशिक्षण को, साथ ही लिंक प्राप्त कर सकते हैं इस प्रशिक्षण का। यदि आप प्रधान अध्यापक हैं तो आपके लिए ये प्रशिक्षण अति आवश्यक है। तो शुरू करते हैं। विद्यालय नेतृत्व का जो तीसरा कोर्स है उसमें Baseline Assesent सबसे पहले हम लोग देखेंगे। इसमें जो भी प्रश्नोत्तरी है उसे सॉल्व करेंगे। और इसमें पहला प्रश्न है, ध्यान देने योग्य क्षेत्र की योजना बनाते समय इनमें से कौन से अभ्यासों से परहेज किया जाना चाहिए? एक लक्ष्य तय करना, सभी कार्य स्वयं करना, समय सीमा निर्धारित करना। तो इसका सही उत्तर है सभी कार्य स्वयं करना। इसके बाद में एरो क्लिक बटन पर क्लिक करते हैं, एक और प्रश्न आ जाता है। श्री विनोद चौधरी और सॉरी श्री विनोद चौथी और पांचवी कक्षा के विद्यार्थियों को गणित पढ़ाते हैं। सीखने की प्रक्रिया को अपने छात्रों के लिए रुचकर बनाने के लिए उन्होंने उन्हें एक छोटी सी शोध परियोजना दी ताकि वे गणित की अवधारणाओं को समझ सकें और रोजमर्रा के जीवन से जोड़कर देख सकें। हालांकि उनके प्रयास उतने सफल नहीं रहे जैसा उन्होंने सोचा था। कुछ दिनों के बाद उन्हें अपने एक विद्यार्थी से पता चला कि एक एनजीओ ने गणित के पाठों को तकनीकी सहायता से और अधिक अनुभव आधारित बनाने के लिए एक पहल किया है। श्री विनोद को इस सूचना पर ध्यान देने चाहिए क्योंकि, तो यहाँ पर चार विकल्प हैं। पहला विकल्प है आपका गणित रोचक बनाने की उसकी अक्षमता के वजह से बहुत से बच्चे गणित विषय को नापसंद करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है आपका दूसरा विकल्प, उनके विद्यालय के विद्यार्थी एक ऐसे समुदाय से संबंधित हैं जहां अच्छे गणितीय कौशल का अभाव है। तीसरा, एनजीओ विद्यालय समुदाय का भाग है और इसे उसे इसे एक उपयोगी संसाधन के रूप में इस्तेमाल करना चाहिए। चौथा है, उनके सहयोगियों ने उसे ऐसी पहल की शुरुआत करने का सुझाव दिया ताकि यह समझा जा सके कि पूरे समुदाय को मज़ेदार तरीके से गणित सीखने की प्रक्रिया में कैसे शामिल किया जाए। तो इसका जो सही उत्तर है, इसका सही विकल्प है तीसरा, और तीसरे विकल्प है एनजीओ विद्यालय समुदाय का भाग है और इसे एक उपयोगी संसाधन के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। तो यहाँ पर तीसरा विकल्प को क्लिक करके आगे बढ़ जाते हैं। एक और प्रश्न आ जाता है, अभिभावकों को पीटीएम के लिए आमंत्रित करते समय आपको किन महत्वपूर्ण रणनीतियों का ध्यान रखना चाहिए? तो यहाँ पर चार विकल्प हैं। पहला है कम से कम एक सप्ताह पहले आमंत्रण भेजना, एक सुनिश्चित करना, यह सुनिश्चित करना कि बैठक के लिए एक स्पष्ट एजेंडा और योजना है, बैठक में शैक्षिक और मनोरंजक तत्व शामिल हैं, और उपरोक्त सभी। तो मुझे लगता है ये चौथा विकल्प इसका सही है।
एरो बटन क्लिक करके एक और प्रश्न आ जाता है, इनमें से कौन से कारक को यह निर्धारित कर सकते हैं कि अभिभावक अगली पीटीएम में शामिल होंगे या नहीं? तो यहाँ पर चार विकल्प हैं। यह वे यह महसूस करते हैं कि उन्हें महत्व दिया जा रहा है और वे कुछ उपयोगी सीखते हैं। वे अपने बच्चे की शिकायतें सुनते हैं, उन्हें कार्य के अतिरिक्त कुछ समय मिलता है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है, पहला उत्तर है, वे यह महसूस करते हैं कि उन्हें महत्व दिया जा रहा है और वे उपयोगी सीखते हैं। एरो बटन पर क्लिक करके एक और प्रश्न आ जाता है, मीनू एक ऐसे समुदाय से संबंध रखती हैं जहाँ पीने के साफ पानी की कमी है। स्थानीय नगर निगम द्वारा रोज सुबह दस बजे उस समुदाय के घरों के लिए पानी का संग्रह करने और लेने के लिए पानी के टैंक भेजे जाते हैं। इस पानी का संग्रह करने की जिम्मेदारी प्रत्येक घर की महिला की होती है। मीनू हर दिन देर से विद्यालय पहुंचती है और इसकी वजह से कक्षा में पढ़ाए गए किस कई सब्जेक्ट यानी कि विषय छूट गए। मीनू की शिक्षिका उन कारकों की सूची बना रही थी जो उसे प्रभावित करते हैं। उन सभी कारकों को चिन्हित कीजिए जो मीनू के समुदाय का हिस्सा है। तो मुझे लगता है यहाँ पर स्थानीय नगर निगम, पानी की कमी की समस्या, समुदाय की यह मानसिकता कि महिलाएँ घर के कार्यों की जिम्मेदार होती हैं, तो उपरोक्त सभी इसका विकल्प सही है। एरो बटन पर क्लिक करेंगे, एक और प्रश्न आ जाएगा। हमें जो बच्चे स्कूल नहीं जाते, दिव्यांग बच्चे और लड़कियों के नामांकन की तरफ विशेष ध्यान क्यों देना चाहिए? यहाँ पर चार विकल्प हैं, क्योंकि अगर हम यह नहीं करेंगे तो हम मुश्किल में पड़ जाएंगे, क्योंकि इन बच्चों की शिक्षा आमतौर पर पीछे छूट जाती है, क्योंकि हमें आंकड़े दर्शाने होंगे, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मुझे लगता है यहाँ पे दूसरा विकल्प सही है। एरो बटन पर क्लिक करके एक और प्रश्न आ जाता है। श्रीमती फातिमा अपने विद्यालय में ज्ञानोत्सव की तैयारी कर रही हैं। उन्होंने एक स्मार्ट लक्ष्य निर्धारित किया है, सभी कार्यों की सूची बनाई है, समय सीमा निर्धारित की है और अपनी टीम के सदस्यों को कार्य सौंपे हैं। जब वे यह जब वे यह योजना लागू करेंगी, आप उनको इनमें से कौन सी कार्य प्रणालियों का अनुसरण करने की सलाह देंगे? तो यहाँ पर तीन विकल्प दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो सही विकल्प है, पहला विकल्प सही है। एरो बटन पर क्लिक करते हैं, एक और प्रश्न आ जाता है। विद्यालय के बारे में और विद्यार्थी के बारे में सूचनाओं को अभिभावकों के सामने कैसे प्रस्तुत किया जाना चाहिए? तो यहाँ पर चार विकल्प हैं। विद्यालय के अकादमिक प्रगति के बारे में सामान्य प्रस्तुति, बच्चे की सराहना कीजिए और व्यक्तिगत वार्तालाप के दौरान एक या दो सुधार के क्षेत्र साझा कीजिए। उन कार्यों का उल्लेख कीजिए जो विद्यालय अभिभावक घर पर अपने बच्चों के सीखने में सुधार करने के लिए कर सकते हैं। उपरोक्त सभी, तो मुझे लगता है उपरोक्त सभी यहाँ पर सही। एरो बटन पर क्लिक करेंगे, एक और प्रश्न यहाँ से आ जाता है और प्रश्न है, विद्यालय समुदाय में केवल वे लोग शामिल होते हैं जो बच्चे के सीखने के अनुभव को प्रभावित करते हैं। तो मुझे लगता है ये असत्य है कथन। असत्य पर क्लिक करके आगे चलेंगे, एक और प्रश्न आ जाता है। राजू एक ऐसे परिवार से संबद्ध है जिनका गुजारा भी बहुत मुश्किल से होता है। अपने परिवार की आर्थिक सहायता करने के लिए उसे कचरा बीनने और उसे बेचने का काम करना पड़ता है। एक स्थानीय एनजीओ ने विद्यार्थियों की शिक्षित विद्यार्थियों की शिक्षित करने की पहल की और इसके लिए उन्होंने एक घंटे प्रतिदिन पढ़ाना शुरू किया ताकि उस समय की भरपाई हो सके जो विद्यालय न जाने के वजह से बाल श्रमिक खो दे रहे हैं। उन सभी कारकों को चिन्हित कीजिए जो राजू के समुदाय का हिस्सा हैं। इनके अलावा इसके अलावा इलाके में स्थित सरकारी विद्यालय शाम को अतिरिक्त कक्षाएँ लेने के लिए शिक्षकों को नियुक्त करता है ताकि कक्षा के मुताबिक शिक्षा प्राप्त करने में विद्यार्थियों की मदद की जा सके। समुदाय में रहने वाले लोगों ने युवाओं का एक छोटा सा समूह बनवाया है जो सरकारी विद्यालयों की एक घंटे की अतिरिक्त कक्षा एनजीओ द्वारा ली जाती है। तो यहाँ पर मुझे लगता है युवाओं का सामुदायिक समूह, सरकारी विद्यालय की अतिरिक्त कक्षा के शिक्षक, अत्यधिक गरीबी की हालत और उपरोक्त में सभी सभी विकल्प यहाँ पर सही है उपरोक्त वाला। अब यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न आ जाता है और नेक्स्ट प्रश्न है आपका, इनमें से क्या एसएमसी सदस्यों की एक भूमिका नहीं है? नामांकन में विद्यालय की सहायता, विद्यालय विकास योजनाओं के निर्माण में योगदान, विद्यालय में समस्याओं के बारे में अन्य अभिभावकों से बात करना लेकिन एसएमसी की बैठकों में समस्याएँ साझा नहीं करना, विद्यालय के परिसर को सीखने के लिए उपयुक्त बनाने में सहायता करना। तो यहाँ पर मुझे लगता है जो सही विकल्प है, तीसरा विकल्प सही है। एरो बटन पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से यहाँ पे जो प्रश्नोत्तरी थी, ग्यारह प्रश्न सम्मिलित किए गए। असेसमेंट, Baseline Assesment में हमने ग्यारह प्रश्नों को उत्तर दिए यहाँ पर और सभी प्रश्नों के उत्तर सही निकले। अब यहाँ से हम सबमिट लिख करके आ रहा है तो यहाँ पर हम सबमिट करेंगे। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपका रिजल्ट आपके सामने होगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो इस प्रकार से यदि आप प्रश्नों को हल करते हैं तो आपका भी रिजल्ट हंड्रेड परसेंट यानी कि ग्यारह बटा ग्यारह आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो शिक्षक साथियों में शेयर इसे जरूर करें। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।